सुभे सुभे एक बहुत ही चिंता जनक और निराशा जनक ख़बर शेर करने के लिए बुलाया है आप लोगों को जान करके आश्चरे होगा और सही मायने में दुख भी होगा कि हिंदुस्तान के अंदर लोकतंत्र पूरी तरीके से खतम हो गई है तालबंदी लोकतंत्र की हो गई है हम लोगों को परसों ये जानकारी मिली कि जो चेक हम लोग इशू कर रहे हैं वो बैंक्स उस चेक को आउनर नहीं कर रहे है उसके उपर जब हम लोगों ने आगे छानबीन करी तो हमें पताया गया कि देश की मुख्य ओपोजिशन पार्टी के सारे अकाउंट्स फ्रीज कर दिये गए है कॉंग्रेस पार्टी के अकाउंट्स पर ताला बंदी हो गई है कॉंग्रेस पार्टी के अकाउंट्स फ्रीज कर दिये गए हैं हमारे देश में लोकतंत्र पर ताला बंदी हो गई है और ये कॉंग्रिस पार्टी के अकाउंट्स फ्रीज नहीं हुए है हमारे देश में डेमोक्रिसी फ्रीज हुई है हैरानी की बात ये है कि जब दो हफ्ते केवल या हफ्ता चुनाव घुशना के लिए रह गए हो ऐसे समय में प्रमुख उपोजिशन पार्टी के अकाउंट्स फ्रीज करके ये सरकार क्या दिखाना चाहती है और किस आधार पर फ्रीज करें गए हैं मैं आपको बताना चाहूंगा तो वो हासेपद है और ना केवल कॉंग्रिस पार्टी के कल शाम को यूथ कॉंग्रिस के भी अकाउंट्स फ्रीज कर दिये गए और यूथ कॉंग्रिस और कॉंग्रिस दोनों के अकाउंट्स जो फ्रीज करें गए है 210 करोड की रिकवरी इंकम टैक्स डिपार्टमेंट ने यूथ कॉंग्रिस और कॉंग्रिस से मांगी 210 करोड की कुल दिकवली और यह पैसा किसका है? यह कोई धनाडे पुझी पतियों का पैसा corporate tax का पैसा नहीं corporate bonds का पैसा नहीं है यह यह पैसा जो Congress Party की accounts में है वो online जो हम लोगों ने crowdfunding जो करा है उसका पैसा पड़ा हुआ है लगबग 25 करोड उपया हमारा इकटा हुआ है जो हमारे देश के अंदर जिसमें 95 प्रतिशत से भी जैदा पैसा 100-100 रुपे से भी कम यूपी आई से लोगों ने जमा कराया यूथ कॉंग्रेस का जो पैसा है यूथ कॉंग्रेस की मेंबर्शिप ड्राइव का पैसा है और वो पैसा इंकम टैक्स ने भारत सरकार ने फ्रीज कर दिया है हिरानी और दुख की बात है और दूसी तरफ जो कॉर्परेट बॉर्ण्स का पैसा जो सुप्रीम कोट ने जिसको अनकॉंसिटूशनल कर दिया है वो भारती जंता पार्टी के पास में वो पूरा पैसा है और उसको वो खर्च कर रही है तो लोकतंतर कहां पे हमारे देश के अंदर जिंदा रहेगा मैं इसलिए आज आपको बताना चाहता हूं और कहना चाहता हूं दुख से कि हमारे देश के अंदर लोकतंतर खतम हो गया है, लोकतंतर पे बेडिया लग गई है, लोकतंतर पे तालाबंदी हो गई है, ये कॉंग्रिस के अकाउंट के उपर तालाबंदी या बेडिया नहीं है, ये लोकतंतर के उपर तालाबंदी और बेडिया है, चुनाव स के अंदर रहेगी बाकि सभी के सभी पार्टियों के अकाउंट्स फ्रीज हो जाएंगे बाकि पार्टी इसको क्या रहने का अधिकार नहीं है